गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम क्लास सिक्स में unit nine basic geometrical idea समझने जा रहे हैं। इस यूनिट की एक्सरसाइज शुरू करने से पहले हमें डेफिनेशन समझनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर जो हमें डेफिनेशंस के बारे में ही नहीं पता होगा तो हम ये एक्सरसाइज सॉल्व नहीं कर पाएँगे, क्योंकि हमें point, line, line segment, intersecting line, इन सभी के बारे में नहीं पता होगा तो ये यूनिट आप लोगों को समझ में नहीं आएँगी। तो इसके लिए पहले आपको डेफिनेशन सीखनी पड़ेंगी। डेफिनेशन के लिए आपको सबसे पहले पॉइंट आता है। पॉइंट सभी को पता होगा क्योंकि हम इसके क्वेश्चंस भी करते हैं, डेसिमल वो आता है पॉइंट। तो एक पॉइंट जो होता है is a mark of position, मतलब एक पोजीशन को मार्क करता है बस सिर्फ ये एक पॉइंट जो होता है। It has no length, breadth और हाइट, इसकी कोई लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई नहीं होती। It has a position and location but no magnitude, इसकी एक पोजीशन होती है, लोकेशन होती है, बट कोई भी मैग्नीट्यूड नहीं होता। हम पॉइंट को ऐसे शो करते हैं, देखिए point A, point B, point C, हम इसको किसी भी डायरेक्शन में, किसी भी लेंथ और ब्रेथ की हाइट का कोई भी लग-, मतलब हो सकता है ये, इसकी कोई लेंथ नहीं होगी, मतलब लेंथ इस टाइप से होती है, ना कोई ब्रेथ होगी इसकी, ना कोई हाइट होगी, तो इसी को हम पॉइंट बोलते हैं। अब आती है आपकी line. If the point of a pencil is moved over a sheet of paper along the edge of a ruler, the trace left represent a line. Line के बच्चों तीन पार्ट होते हैं। जो लाइन होती है हमारी वो तीन पार्ट में डिवाइड होती है, पहली लाइन में, फिर दूसरी लाइन सेगमेंट में, और जो एक तीसरा होता है वो होता है रे। ये तीनों ही लाइन के पार्ट्स होते हैं। तो जो एक लाइन होती है उसको हम कोई उसकी जो एंड पॉइंट होते हैं हमारे, यानी कि जो एंड पॉइंट हो गए कोई फिक्स नहीं होते, यानी कि पेंसिल से हम इसको शुरू करते हैं और शुरू करने के बाद इसको हम कितना भी खींच सकते हैं, हम इसको इधर से भी बढ़ा सकते हैं और हम इसको राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों से बढ़ा सकते हैं। इसी को हम बोलते हैं लाइन। बट जो लाइन सेगमेंट होता है, a line segment is a part of a line, मतलब लाइन का ही ये पार्ट होगा और जो रे होगी वो भी लाइन का ही एक पार्ट होगा। If has two end point and a fixed length, line की ना तो कोई एंड पॉइंट होते और ना कोई फिक्स्ड लेंथ होती, बस लाइन सेगमेंट में क्या होता है कि इसके जो पॉइंट होते हैं एंड पॉइंट वो फिक्स्ड होते हैं, इसकी जो लेंथ होती है वो फिक्स्ड होती है। जिस तरीके से फोर सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर एक फिक्स्ड लेंथ आपको बताया जाएगा, तो इसी को हम बोलते हैं लाइन सेगमेंट। इसके बाद रे आती है, वो आप आगे सीखेंगे। उसके बाद आएगी आपकी इंटरसेक्टिंग लाइन। इंटरसेक्टिंग लाइन क्या होती है? When two line intersecting each other at one point, यानी कि जब एक पॉइंट पे दो लाइनें इंटरसेक्ट करती हैं, यानी कि काटती हैं उनको, एक ही पॉइंट पे they are called intersecting line इसी को हम इंटरसेक्टिंग लाइन बोलते हैं। देखिए इस तरीके से एक लाइन गई, फिर दूसरी लाइन आई और यहाँ पे ये मीट पॉइंट हुआ इनका, यानी कि यहाँ पे ये मिले। तो इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे? इंटरसेक्टिंग पॉइंट ये किसी भी शेप में हो सकती हैं हॉरिजॉन्टली वर्टिकली या फिर तिरछी, किसी तरीके से भी हो सकती हैं। बस दो लाइनें आपस में एक दूसरे को जहाँ पर भी काटेंगी, जहाँ पर भी मिलेंगी, वही हमारा इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा। अब आती है हमारी पैरेलल लाइन। पैरेलल लाइन क्या होती है बच्चों? इंटरसेक्टिंग लाइन तो एक दूसरे को काटती हैं, बट जो पैरेलल लाइन होती है, देखिए a pair of straight line, मतलब कि दो पेयर का मतलब जोड़ा होता है, यानी कि दो लाइनों का जोड़ा हो गया। पेयर होगा आपको स्ट्रेट लाइन का, यानी कि सीधी रेखा, एकदम जैसे कि 180 डिग्री का एंगल बनता है ना, तो स्ट्रेट लाइन होगी। Which never meet each other, ये कभी भी आपस में नहीं मिलती हैं। इंटरसेक्टिंग लाइन जो होती हैं वो आपस में एक दूसरे को काटती हैं, बट पैरेलल लाइन जो होती है वो आपस में कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती। दे आर एक्सटेंडेड, यानी कि इसको हम बढ़ा सकते हैं, इसको भी आगे इधर भी बढ़ा सकते हैं, इस वाले को भी बढ़ा सकते हैं, इसको भी बढ़ा सकते हैं, यहाँ से इधर भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन ये कभी भी आपस में एक दूसरे को नहीं काटेंगी। आर कॉल्ड पैरेलल लाइन, इसी को हम पैरेलल लाइन बोलते हैं। इसके लिए एक एग्जाम्पल हो सकता है एक लेज़र का, यानी कि एक सीढ़ी का और एक रेलवे लाइन का। उसके बाद आती है हमारी कॉलिनियर पॉइंट। कॉलिनियर पॉइंट क्या होते हैं? Three or more point are said to be collinear, यानी कि तीन और तीन से ज़्यादा पॉइंट जब एक साथ आते हैं तो उसको हम कॉलिनियर बोलते हैं। If they are, if they all lie on the same line, यानी कि एक ही लाइन पे होनी चाहिए वो। अगर जो एक ही लाइन पे तीन या तीन से ज़्यादा पॉइंट हुए एक लाइन पे, सीधी लाइन पे, तो उसको क्या बोलेंगे हम? कॉलिनियर। लेकिन the point are said to be non collinear if all do not lie on the same line, यानी कि सेम लाइन पर नहीं है वो, तीन से ज़्यादा पॉइंट है या तीन है बट वो सेम लाइन पे नहीं है, उनकी शेप कुछ और बन रही है, तो उसको बोलेंगे हम नॉन कॉलिनियर। इस तरीके से अब आती है concurrent line. Three or more lines are said to be concurrent if they all pass through a common point. अगर जो सिर्फ टू लाइंस होती हैं वो इंटरसेक्ट, मतलब एक दूसरे को काटती हैं, एक दूसरे को कहीं मिलती हैं, सिर्फ टू लाइन होंगी तो उसको बोलेंगे हम इंटरसेक्टिंग लाइन। लेकिन जब लाइन ज़्यादा हो गई, तीन हो गई, चार हो गई, ज़्यादा हो गई, और भी ज़्यादा हो सकती है, पाँच छः सात कितनी भी हो सकती हैं, तो हमारे यहाँ पर लाइन है एल एम एन पी और ये पॉइंट सब पे कहाँ पे काट रही है? ओ पे। देखिए पॉइंट इनका जो कट कटिंग वाला पॉइंट है इंटरसेक्टिंग वाला जो पॉइंट है, वो सिर्फ़ एक ही है कॉमन पॉइंट है। तो इसी को हम बोलेंगे कंकरेंट लाइन इसके बाद आती है आपकी रे ये भी एक लाइन का पार्ट होती है। A ray is a part of a line बताया था आपको पहले भी कि एक लाइन का पार्ट होती है, ये दोनों का मिक्स होता है। किसका? लाइन का और लाइन सेगमेंट का। क्योंकि लाइन में क्या होता है? पॉइंट फिक्स नहीं होता और लाइन सेगमेंट में क्या होता है? पॉइंट फिक्स होता है। तो इसलिए इसका एक जो एंड पॉइंट होता है वो तो फिक्स होगा, इसको आप यहाँ से एक्सटेंड नहीं कर सकते, इसको नहीं बढ़ा सकते। लेकिन जो इसका दूसरा पॉइंट होगा, इसको आप कितना भी एक्सटेंड कर सकते हैं। तो एक तरह से तो ये इधर से तो ये लाइन सेगमेंट हो गई और इधर से ये लाइन हो गई। तो जो रे होती है वो हमारी दोनों की मिक्स होती है। उसके बाद होता है प्लान। ये क्या होता है? Plane is defined as a flat surface. ये आपको एक फ्लैट सरफेस को शो करेगा that extend indefinitely in all direction. इसको हम कितना भी एक्सटेंड कर सकते हैं, कितना भी चारों दिशाओं में, सभी दिशाओं में इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। अब इसके बाद आपको एक्सरसाइज समझने में ईजी रहेगा। Thank you.